Importance of ARP ARP याने की Average Regal Price का मतलब होता है Products का Average Pricing जो के पूरे दिन या पूरे महिने या पूरे साल में बेचे गए हुए है ARP कैलकुलेट करने के लिए Total Sale को Total Quantity Soul से डिवाइड किया जाता है For example, अगर स्टोर में 2000 Garments बेचे गए है और Total Sale रुपीज 15 Lacks है तो ARP per product 750 होता है ARP को Daily, Monthly या Yearly भी कैलकुलेट किया जाता है ARP Analyze करने पर यहाँ पता चलता है कि स्टोर टीम मेंगे Garments बेच पा रहे है या नहीं और इसे यहाँ भी पता चलता है कि Market का Potential कितना है High Garments अफोर्ड करने के लिए ARP यहाँ भी बताता है कि स्टोर में High ARP वाले Garments रखने चाहिए या नहीं High Price Garments बेचने पर स्टोर का ARP बढ़ सकता है आईए अब हम स्टोर का ARP कालकुलेट करते हैं आईए स्टोर करते हैं हार में5 तुकीलेट कम कनione पुचित यहाँ भी प्रसकता है स्ट territories